नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। मंगल एक ऐसा ग्रह है जिसके अंदर तेज है, जिसके अंदर प्रताप है, जिसके अंदर ताकत है, जिसके अंदर जोश है, जिसके अंदर जुनून है, जिसके अंदर क्रोध है, जिसके अंदर सामने वाले को जवाब देने की क्षमता है। मंगल क्या है? मंगल रक्त है। रक्त यानी कि खून, जिसकी कहते हैं ना, जिसकी रगों में खून खौलता है, जिनकी रगों में खून दौड़ता है, वो लोग शूरवीर होते हैं। मंगल सेनापति है, मंगल हथियार है, मंगल ग्रह साहस है, आत्मविश्वास है, कॉन्फिडेंस है। मंगल जिसका कमजोर उसका आत्मविश्वास कमजोर। व्यवसाय में मंगल सेना है, यानी सेना के अधिकारी, सेना में जो भी लोग काम करते हैं, पुलिस, सेना, जहाँ पे शौर्य का काम होता है, सैनिक है मंगल, योद्धा है मंगल, बिल्डर है मंगल, इंजीनियर है मंगल, रियल एस्टेट के कामों को जोड़ता है मंगल, व्यापार का प्रतिनिधित्व करता है मंगल, टॉप के डॉक्टर खासकर सर्जन या पुलिस के बड़े अधिकारी, चाहे वो आईएएस, पीसीएस या सेना के बड़े अधिकारी, ये सब वही होते हैं जिनका मंगल बलवान होता है। मंगल प्रख्यात भी बनाता है और मंगल कुख्यात भी बनाता है। अब इस दुनिया में अगर पुलिस है तो चोर भी है, तो दोनों तरीके की प्रवृत्ति मंगल देता है। तो कुंडली में अगर मंगल बली है, अच्छा है, तो आप बहुत प्रख्यात हो जाएंगे, और अगर खराब है तो कुख्यात हो जाएंगे। किसी ना किसी लाइन में तो आप तरक्की करेंगे ही करेंगे। मंगल क्रोध है, गुस्सा है, वृश्चिक राशि और मेष राशि का स्वामी है मंगल, और मंगल अपनी ही राशि वृश्चिक में 5 दिसंबर 2021 को सुबह लगभग 5 बजे प्रवेश करेंगे और 4 जनवरी 2021 की सुबह तक मंगल वृश्चिक राशि में ही गोचर करेंगे। यानी साल 2021 का आखिरी महीना दिसंबर का और साल 2022 की शुरुआत मंगल के आशीर्वाद से ही होगी। सभी 12 राशि वाले जातक जातिकाओं की मंगल के पास 3 दृष्टियां हैं। मंगल जहां बैठते हैं वहां से चतुर्थ, सप्तम और अष्टम भाव पर दृष्टि डालते हैं। मंगल की दृष्टि मिश्रित फल देती है। मंगल की दृष्टि शुभ या मित्र ग्रहों पर पड़े तो बहुत अच्छी, और अगर अशुभ या, या शत्रु ग्रहों पर पड़े तो परिणाम बड़े विनाशकारी भी होते हैं। तो इस बात को आप समझ लीजिए कि मंगल दम है, ताकत है, साहस है, जोश है। मंगल एक सत्ताईस, अट्ठाईस, छब्बीस साल का जो लड़का होता है ना, जितना उसके अंदर जोश होता है वो मंगल है। तो मंगल अगर अच्छा है तो आप जरूर दंगल करेंगे, और मंगल अगर खराब है तो समझ लीजिए आप डरपोक भी बन जाएंगे। तो आइए अब जानते हैं कि आपकी राशि पर इस मंगल के परिवर्तन का क्या प्रभाव पड़ेगा। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। हम विस्तार से चर्चा करेंगे आपकी राशि की और साथ ही साथ जानेंगे उपाय जिससे कि मंगल को हम और बेहतर कर सकें। आइए शुभारंभ करते हैं। अब हम बात करेंगे वृषभ राशि की। तो ध्यान से ये गोचर कुंडली देख लीजिए आप। वृषभ राशि के लिए मंगल बारहवें और सातवें भाव के स्वामी हैं, जो कि सातवां भाव जो है वो साझेदारी का है, विवाह का है, व्यापार का भी है, और बारहवां भाव जो होता है वो व्यय का है, खर्चे का है, विदेश यात्रा का है। और वर्तमान में मंगल जो है सप्तम भाव यानी विवाह साझेदारी के भाव में गोचर कर रहे हैं, जहां पर देख रहे हैं आप कुंडली में आठ नंबर लिखा हुआ है। आठ नंबर यानी कि वृश्चिक राशि और मंगल वृश्चिक राशि में है। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा सावधान करूंगा उन लोगों को जो लोग शादीशुदा हैं। वैवाहिक जीवन में अगर सुख चाहते हैं तो अपने जीवन साथी से तालमेल बिठा के रखें, उनकी इच्छाओं का, उनकी जो दिल की बात है या उनकी जो ज़रूरतें हैं उनका पूरा ख्याल रखें और रिश्तों में ट्रांसपेरेंसी रखें, पारदर्शिता, कुछ भी छुपाए नहीं, कुछ भी उल्टा सीधा ना करें, नहीं तो बहुत बड़ा आपको वैवाहिक जीवन में तनाव देखने को मिल सकता है। अगर आप पति हैं तो बहुत अच्छे से रहें, पत्नी हैं तो अपने जीवन साथी के साथ बड़े प्यार से रहें। एक जो रिश्ता होता है, एक जो भाषा होती है, उसकी मर्यादा को बनाए रखें। आर्थिक चिंता भी आपको हो सकती है, पैसों को लेकर भी आपको थोड़ी बहुत परेशानी हो सकती है जब आपके रिश्ते खराब होंगे तब। मियाँ बीवी की समस्याएं, पति पत्नी की समस्याएं परिवार में अशांति फैला सकती हैं, चिंताएं बढ़ा सकती हैं, उसकी वजह से बच्चों पर बुरा असर पड़ सकता है और आपकी वाणी जो है वो इतनी ज़्यादा कठोर हो जाए कि आप किसी को कुछ समझे ना। अब वाणी की कठोरता सिर्फ परिवार में ही नहीं आएगी, जहां आप कार्य करते हैं वहां पर भी आपको बड़ा संभल कर बोलना है। महिलाओं से रिश्ते बड़े संभल कर आपको रखने हैं। कड़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी। आपको ऐसा लगेगा कि कुछ ज़रूरत से ज़्यादा मेहनत हो रही है। आपको अपनी क्षमता, अपने अनुभव का भी यहाँ पर प्रयोग करना होगा पैसा कमाने के लिए। चुनौतियाँ आएंगी, आत्मविश्वास को बढ़ाकर रखना होगा।
आप ओवर कॉन्फिडेंस में ना हो, जो काम कर सकते हैं उसी काम के लिए हाँ भरिएगा, जो काम नहीं कर सकते उस काम के लिए मना कर दीजिएगा। ज़रूरत से अधिक काम अपने कंधों पर बोझ मत डालिएगा। अपने पारिवारिक संबंधों में तनाव के कारण आपका मन काम में नहीं लगेगा। लड़ाई झगड़ों में एक इंसान जब घर से लड़ के निकले तो बाहर भी लड़ता है, मूड खराब होता है और लड़ाई झगड़ा कर लेता है, बॉस से कर ले, इससे कर ले, उससे कर ले, राह चलते आदमी लड़ जाए, तू तू मैं मैं हो जाए, जिसकी वजह से वो फुली कॉन्सेंट्रेट नहीं होता है अपने वर्क को लेकर, चाहे नौकरी हो, व्यापार हो या पढ़ाई हो या कुछ और हो। तो पारिवारिक संबंधों को बहुत संभल कर आपको बिताना होगा। यहाँ पे लड़ाई पति पत्नी की होगी, फिर उससे घर के जो अन्य लोग हैं उनसे भी रिश्ते खराब होंगे, बच्चों की भी, तो सब तरफ से परेशानी आती है। जो पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं उनको भी बहुत ध्यान लगाकर यहाँ पे पढ़ाई लिखाई करनी होगी, अच्छे प्रयास करने होंगे। परीक्षा कंपटीशन जो है उसमें आपकी घरेलू समस्याएं उनके दिमाग पर ना हावी हो, इस बात का ध्यान रखना होगा। ईमानदारी से अगर पढ़ाई लिखाई करी तो विदेश जाने में सफल होंगे। विदेश में पढ़ाई लिखाई करने के लिए, विदेश में व्यापार करने के लिए, विदेश से कुछ लाभ मिलने के लिए आपकी प्रबल संभावनाएं बन जाएंगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से अगर देखें तो ये स्थिति बहुत ज़्यादा बेहतर नहीं कही जाएगी। हम यहाँ पर बात करें अगर मंगल की चौथी दृष्टि की, तो मंगल की चौथी दृष्टि दशम भाव पर होगी, तो आपको कड़ी मेहनत से अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफलता प्राप्त होगी। बढ़िया रणनीति बनाकर, बढ़िया योजना बनाकर आप आगे बढ़ेंगे और विजयी होंगे। छोटे पद से, छोटी पोजीशन से, छोटी नौकरी से बड़ी नौकरी में जाने की तरफ आपका रास्ता खुल जाएगा। बढ़िया रणनीति बनाएंगे तो आप अच्छा बिजनेस भी कर पाएंगे। आपके शत्रु जो विद्रोही हैं वो आपसे जलेंगे, आपकी सफलता से लोग जलेंगे और जलने वाले लोगों का एक ही काम होता है, आपको परेशान करना। तो जलन के कारण लोग आपको परेशान कर सकते हैं, उनसे बचने की कोशिश करिएगा। वैसे आपके पास हर एक व्यक्ति का मुंह तोड़ जवाब होगा, तो बुरे लोगों से यहाँ पर बचने की आवश्यकता होगी। मैं कहूँगा गरीब अमीर बनेगा, अमीर और अमीर बनेगा, ये भी तय है। तो मंगल की जो सप्तम दृष्टि है वो लग्न पर होगी, तो आपके अंदर ताकत होगी, साहस होगी, हर एक काम को करने की इच्छा होगी, महत्वाकांक्षी होंगे, सेना पुलिस जैसी नौकरियों में बहुत अव्वल होंगे। ऐसी फील्ड में जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं या परीक्षा प्रतियोगिता दे रहे हैं, सफलता के चांस बहुत अच्छे हो जाएंगे। उनकी तैयारियों में उनको अच्छे रिजल्ट प्राप्त हो जाएंगे। आला अधिकारियों से आपके रिश्ते अच्छे हो जाएंगे। मशीनरी का काम करने वाले लोग, लोहा संबंधी काम करने वाले लोग, लकड़ी लोहा संबंधी, प्रॉपर्टी से संबंधी काम करने वाले लोग, बहुत अच्छा मुनाफा यहाँ पर कमा पाएंगे। कामों में लाभ होगा, जो भी शनि से संबंधित अधिकतर काम होते हैं, जहाँ लोहा, लकड़ी, प्रॉपर्टी, बिल्डर का काम, बिल्डिंग का काम, मशीनरी, कंप्यूटर, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, इन सब में आपको बहुत तरक्की मिलेगी। कम्युनिकेशन, इन सब क्षेत्रों में बहुत तरक्की करने वाले हैं आप लोग। और जो आपके भतीजे हैं आप, और उनसे भी आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। चाचा से आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। चाचा से अपने रिश्ते अच्छे बनाए जरूर रखिएगा। तो मंगल की अगर हम दृष्टि की बात कर रहे थे, तो मंगल की अगर हम दृष्टि देखें तो धन भाव पर भी मंगल की दृष्टि होगी, अष्टम दृष्टि। तो आप अपने प्रयासों से धन कमाने में सफल होंगे, धनवान होंगे, बहुत आसानी से पैसा वैसा कमा लेंगे, लेकिन पैसा जोड़ने में मुश्किल हो सकती है। इधर आया इधर खर्च हो गया, इस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। खर्चों को लेकर लापरवाही मत रखिएगा। विवाहित हैं तो ससुराल पक्ष से रिश्ते भी बढ़िया हो जाएंगे और वहां से कुछ पैसा वैसा या कोई आर्थिक सहायता भी प्राप्त हो जाएगी। तो ये स्थिति अच्छी बनी हुई है, लेकिन मैंने आपको शुरुआत में बोला अपने परिवार में रिश्तों की स्थिति को सुधारिएगा। उपाय भी बताऊंगा अभी किस उपाय से सब कुछ ठीक हो जाएगा। अगर आपको कोई स्किन संबंधी प्रॉब्लम है, अगर आपको कोई ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो उसके लिए आपको अच्छे डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। अब सातवें घर में मंगल है तो सातवां घर जैसे मैंने कहा विवाहित जीवन का है, तो यहाँ पर कई बार आपकी आंखों में पट्टी बन जाएगी, आपको सुनना नहीं चाहेंगे और अपने जीवन साथी के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगा देंगे या हिंसक हो जाएंगे आप। कहते हैं ना, आंख में पट्टी बन गई, अब कुछ सुनाई नहीं दे रहा, कुछ दिखाई नहीं दे रहा, कानों में भी रुई चली जाएगी और बस कहीं सुनी बातों में आकर आप हिंसक हो जाएंगे, जिससे बहुत ज़्यादा आपका जीवन खराब हो जाएगा। तो इस बात पे बहुत ध्यान रखने की आपको आवश्यकता होगी। अपने रिश्तों को मजबूत बनाना है, किसी की कही सुनी बातों में आकर उस पर यकीन नहीं करना है। अब आप कहीं ऑफिस में बैठे हैं, कहीं दोस्ती यारी में बैठे हैं या कहीं घर के आसपास बैठे हैं, रिश्तेदारों के साथ बैठे हैं, तो बात कर रहे हैं, कोई कोई विषय पर कोई चर्चा हो रही है, तो चर्चा में एकदम से गर्मी आ जाना, यानी कि आप तेज बोलने लगे, गुस्से से बोलने लगे, उल्टे सीधे शब्दों का प्रयोग करने लगे, यानी कि आपके अंदर क्रोध एकदम से जाग जाना, ये आपके लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। अपनी भावनाओं पर, अपनी जुबान पर और अपनी जो जो क्रोध है ना, इस पर कंट्रोल रखने की कोशिश रखिएगा, क्योंकि आप अचानक से भड़क जाएंगे। जैसे कहते हैं ना कि आग जल रही हो, किसी ने पेट्रोल डाल दे दो बूंद, तो एकदम से आग भड़क जाती है। तो ऐसे आप बिना वजह कहीं पर भी भड़क जाएंगे और फिर लोगों के विरोध का सामना करना पड़ सकता है। इस बात का बहुत ध्यान रखने की कोशिश करिएगा। आप किसी को नंबर वन नहीं आने देंगे। आप हमेशा चाहेंगे कि मेरी बात मानी जाए, जो मैं कहूँ वही सही है, जो मैं कहूँ वैसा हो। ये भी आपको यहाँ पर सुधार करने की आवश्यकता होगी। हाँ, अगर आप शादी करना चाह रहे हैं तो थोड़ा विलंब हो सकता है यहाँ पर। और पति पत्नी के बीच जैसे मैंने कहा लड़ाई झगड़े, गलतफहमियां, हिंसक प्रवृत्ति तक आप जा सकते हैं।
मतभेद पैदा हो सकते हैं और कार्यस्थल पर भी समस्या हो सकती है आपके बॉस के साथ। तो बहुत कुछ अच्छा भी है, लेकिन बहुत कुछ सावधानियों के साथ ही अच्छा होगा, इस बात को विशेष ध्यान रखिएगा। अब अगर आपकी जन्म कुंडली में मंगल की स्थिति बेहतर है तो फिर परिणाम बहुत कुछ आपके हक में होंगे। अगर स्थिति बेहतर नहीं है तो बहुत आपको संभल कर रहना होगा वृषभ राशि वाले जातक जातिकाओं को। अब मैं आपको एक छोटा सा उपाय बताता हूं, इस उपाय से आपको लाभ मिल जाएगा। पानी की जगह चाहे आप आटे का हलवा बनाएं, चाहे सूजी का बनाएं या बेसन का बनाएं या किसी और चीज़ का बनाएं, हलवा हलवा आप लोग खाते होंगे तो वो हलवा जो है जनरली उसमें पानी मिलाया जाता है, तो पानी की जगह दूध मिलाइए। दूध से बना हुआ हलवा बनाइए, मीठा हलवा, खुद भी थोड़ा बहुत खाइए और चार छः लोगों को आस पड़ोस में खिलाइए, घर के लोगों को खिलाइए। तो ये नियमित रूप से हफ्ते में एक दो बार कर लेंगे तो मंगल के अशुभ प्रभावों से आप बच जाएंगे। बाकी कोई अगर आपकी जन्म कुंडली में मंगल की स्थिति बहुत खराब है तो फिर आपको कुंडली की जांच जरूर करानी चाहिए। नमस्कार।